चलिए बच्चों, तो आ चुके हैं हम Study Point Coaching Classes से लाइव। तो आज हम पढ़ने वाले Electoral Politics Civics का थर्ड चैप्टर। इसके बाद बस हमारा एक चैप्टर लास्ट चैप्टर बाकी रहेगा। देखिए चैप्टर बहुत इजी है, इसमें अपने अ, इंडिया के बारे में बताया गया है कि इंडिया में इलेक्शन कैसे कंटेस्ट होते हैं। चलिए, तो an election is a process through which people choose a representative at the regular time intervals. इसका मतलब यही है कि इलेक्शन क्यों होते हैं, क्योंकि लोगों को चूज करना है, लीडर्स को। और ये लिखते रहना, ठीक है, वीडियो पॉज करना। मैं आपके लिए लिखता पहले से लिख के रखता हूँ क्योंकि उससे टाइम बचता है और वीडियो लंबी नहीं होती है। अगर मैं लिखने बैठ जाऊँ तो टाइम बहुत लग जाएगा, ठीक है। अब what makes an election democratic? Democratic का मतलब क्या होता है? डेमोक्रेटिक मतलब अच्छे से, अच्छे से मतलब कि, अ, उसमें कुछ रुकावट नहीं आनी चाहिए, एकदम बढ़िया तरीके से, ठीक है। देखते हैं क्या क्या होती है ऐसी चीजें। Everyone should have one vote and every vote should have one value. ये हमने उसमें ही पढ़ा था डेमोक्रेसी में कि सबके पास एक ही वोट होना चाहिए और एक ही वैल्यू होनी चाहिए, ठीक है। Parties and candidate should be free to contest election and should offer some real choices. इसका मतलब ये है कि जो भी हम पार्टीज, मतलब जो भी, अ, पार्टी बन रही है, वो जो हम लोग हैं, जो हम वोट कर रहे हैं, उनको चॉइसेस ऐसी देनी चाहिए जो रियल हो। ऐसा नहीं कि, अ, बोल दिया कि हाँ हम आपको, अ, बुर्ज खलीफा में फ्लाइट दिलवाएँगे या ऐसे कुछ भी। रियल चॉइस होनी चाहिए जो फुलफिल हो सके। Election must be held regularly after few years, रुकावट नहीं होनी चाहिए। The candidate preferred by the people should get elected, मतलब जो लोगों ने सिलेक्ट किया है उसी को सिलेक्ट होना, अ, इलेक्ट होना चाहिए, ना कि ऐसा कि वो उसके बीमार हो गया या कुछ हो गया तो उसका भाई या बंधु कोई बन रहा है। Election should be conducted in free and fair manner where people can choose freely. ये तो आपको पता ही है क्योंकि हम डेमोक्रेसी में पढ़ के आए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, पॉलिटिकल कंपटीशन। कंपटीशन तो आपको पता ही है। पॉलिटिकल कंपटीशन क्या होता है? जो पार्टीज लड़ती रहती है ना आपस में, उसका बोल रहे हैं। इनके डीमेरिट्स, डीमेरिट्स मतलब डिसएडवांटेजेस। कंपटीशन के डिसएडवांटेजेस क्या है? In the name of political parties many unwanted practices are followed. आप यही देख लीजिए कि जीतने के लिए बहुत सारी जो पार्टीज होती है वो क्या करती है, अ, बहुत गलत गलत डर्टी प्रैक्टिसेस यूज करती है, जैसे मैक्सिको, ठीक है। It creates a sense of disunity. Disunity मतलब, अ, एकता नहीं रहती है, मतलब यूनिटी नहीं रहती है। Parties level allegation each other is dirty tricks to win election. मतलब पार्टी एक दूसरे से वो करने के लिए, फाइट करने के लिए, झगड़ा करने के लिए बहुत ज्यादा गंदी ट्रिक्स, अ, अपनाती है, जैसे, अ, पोलिंग बूथ्स को चोरी कर लेना या वोटर्स को पैसा देना, ठीक है। Long term and sensible policies can't be formulated, मतलब, अ, लॉन्ग टर्म के लिए जो पॉलिसीज होती है या जो, अ, रूल्स बनते हैं वो नहीं हो सकते पॉलिटिकल कंपटीशन। और good people do not enter politics, जो अच्छे लोग होते हैं वो पॉलिटिक्स में एंटर नहीं करते। अब इसके कुछ मेरिट्स भी होंगे, मतलब इसके कुछ एडवांटेजेस। देखिए एडवांटेजेस क्या है, ये ऊपर वाला आप लिख लेना, ठीक है। एडवांटेजेस क्या है, elections are good because they force ruling party to perform. जैसे फॉर सो एग्जाम्पल अभी, अ, INDORE में ही आ, आ, क्या बोलते हैं, भाजपा और कांग्रेस, इन दोनों में लड़ाई चल रही थी। अब अगर मान लीजिए कंपटीशन ही नहीं होता, मान लीजिए भाजपा ही रूल करती, तो भाजपा को परफॉर्म करने का मतलब परफॉर्म तो करती ही नहीं वो, मतलब उसको कोई ऐसा डर तो नहीं लगता ना मेरे आसपास कोई है। तो कंपटीशन इसलिए अच्छा है क्योंकि वो रूलिंग पार्टी को बोलता है कि हाँ आपको परफॉर्म करना पड़ेगा क्योंकि जीतना है तो, ठीक है, ये पॉइंट हो गया। It forces parties and leaders to perform, मतलब वही सेम पॉइंट है कि लीडर्स को परफॉर्म करना है जनता को अपने तरफ रखने के लिए। It helps it helps to force parties and leader to serve their people, same कि पीपल मतलब अपन आम जनता के लिए वो करना, क्या अपने को सर्व करना, ठीक है। Thank you for watching this video. Next video में हम मिलते हैं आपको civics के सेकेंड पार्ट से।